तो twenty thirty eight forty years में शादी हो रही है तो नेचुरली उस समय फिर आपको अंडे कहाँ से बनेंगे? तो हम लोगों का क्लिनिक उसी कारण फ्लरिश भी करता है। फूड मतलब कि हम तो खुद अपने घर में परेशान है, दूसरों को हम क्या सलाह दें? आ, कि बाहर के खाना कभी भी, बाहर का खाना हमेशा याद रखिए वो लोग बिजनेस कर रहे हैं, रोके रहेंगी रोके रहेंगी रोके रहेंगी जब तक कोई एक सेफ जगह नहीं मिल जाए उनको पेशाब करने के लिए, तो वो भी एक बहुत बड़ा कारण होता है।
और
यूरिनरी ट्रैक्ट मतलब पेशाब जहाँ से निकलता है उस पॉइंट से लेके किडनी तक जो वो पूरा ट्रैक्ट है ना, उसको यूरिनरी ट्रैक्ट में कहीं पे भी अगर इन्फेक्शन होता होता है उसको यूटीआई कहते हैं।
उसका बचाव क्या है?
उसका बचाव नंबर वन है हाइजीन, कि आपको रोज़ अपना पैंटी वॉश करना चाहिए। जहाँ पे भी आप काम करते हैं, ये आपका सबसे पहला अधिकार है कि वहाँ का शौचालय साफ़ हो, उस वहाँ के लोगों का जो वहाँ का मैनेजमेंट टीम है उसको रिक्वेस्ट नहीं, उनको डिमांड करना चाहिए कि we need a clean toilet. Itching जिसको और लिकोरिया के साथ एसोसिएटेड हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अगर किसी भी महिला को वजाइनल इचिंग हो रहा है, शी एक चीज़ जो कॉमन मिस्टेक सबको ही करता है, थोड़ा बहुत डॉक्टर्स भी कर रहे हैं, कि जब भी वजाइनल इन्फेक्शन एक औरत का इला, का इलाज होता है तो वो लोग पार्टनर को दवाई देना भूल जाते हैं।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। आज हमारे साथ मेहमान जो हैं उनसे आप भली भांति परिचित होंगे। गायनेकोलॉजिस्ट patna के सबसे मशहूर डॉक्टर हैं, जिनको देश विदेश में भी सारिका राय के नाम से जाना जाता है। हमारे साथ खुद मैं मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे कि इन दिनों पुरुष की अपेक्षा महिलाओं में पेशाब की जो इन्फेक्शन जो है वो आमतौर पर क्यों इतना ज़्यादा हो रहा है?
अ, महिलाओं में इसलिए ज़्यादा होता है क्योंकि अ, महिलाओं का जो यूरिनरी ट्रैक है वो बहुत छोटा होता है और आदमी का बड़ा होता है, इसलिए किसी भी इन्फेक्शन को, बैक्टीरिया को ट्रैवल करने का जो डिस्टेंस है वो गर्ल्स में छोटा होता है और महिला पुरुषों का बड़ा होता है, इसलिए गर्ल्स को ज़्यादा इन्फेक्शन होता है एज़ कंपेयर टू बॉयज़। दूसरा कारण ये है कि गर्ल्स को in our Indian society girls को टॉयलेट करने के लिए जगह नहीं मिलती, they can not do it on the road, so they keep on holding on, मतलब कि वो पेशाब को रोके रहेंगी रोके रहेंगी रोके रहेंगी जब तक कोई एक सेफ जगह नहीं मिल जाए उनको पेशाब करने के लिए, तो वो भी एक बहुत बड़ा कारण होता है। और फिर वो लोग इस डर से कि मेरे को पेशाब करने के लिए जगह नहीं मिलेगी, वो पानी कम पीती हैं, वो भी तीसरा कारण हो गया। मर्द को इंडिया में कहीं पे भी पेशाब लगता है वो अपना पेशाब कर लेता है, उसको पानी रोकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। खूब पानी वो अगर पीता है तो नेचुरली पेशाब का इन्फेक्शन होने के चांसेस उसको कम होते हैं।
तो ये यूटीआई इन्फेक्शन क्या होता है?
Urinary tract infection, urinary tract मतलब पेशाब जहाँ से निकलता है उस पॉइंट से लेके किडनी तक जो वो पूरा ट्रैक्ट है ना, उसको यूरिनरी ट्रैक्ट में कहीं पे भी अगर इन्फेक्शन होता होता है उसको यूटीआई कहते हैं।
उसका बचाव क्या है?
उसका बचाव नंबर वन है हाइजीन, कि आपको रोज़ अपना पैंटी वॉश करना चाहिए। जहाँ पे भी आप काम करते हैं, ये आपका सबसे पहला अधिकार है कि वहाँ का शौचालय साफ़ हो, उस वहाँ के लोगों का जो वहाँ का मैनेजमेंट टीम है उसको रिक्वेस्ट नहीं, उनको डिमांड करना चाहिए कि we need a clean toilet, this is the basic right of every human being.
और जहाँ पे टॉयलेट्स नहीं है, सरकार ने बहुत सारी योजनाएं बनाई हैं, पर उस योजनाओं का इस्तेमाल करते हुए लोगों ने सिर्फ पैसा कमाया, पुण्य नहीं, और जिसके कारण समाज कष्ट में है आज भी। अभी तो हर जगह टॉयलेट होना चाहिए था जो अनफॉर्चुनेटली नहीं है। And that is one way. दूसरा है टू यूज़ क्लीन टॉयलेट्स। दो है of course plenty of water, खूब पानी पीना, हाइड्रेटिंग योर सेल्फ बहुत सारी बीमारियों से बचाता है। uh, सब हम लोग का शरीर, मेजॉरिटी ऑफ our शरीर तो पानी से ही बना हुआ है, इसलिए खूब पानी पीना is also a very easy way to prevent yourself from UTI. पति पत्नी साथ रहने के बाद वॉश करना चाहिए अपने आप को, बिकॉज़ वो भी एक तरीका है आप अपने आप को इन्फेक्शन से बचाने के लिए।
एक सवाल यह भी है कि यूटीआई जब हो तो कैसे लोग समझें, इसका लक्षण क्या है?
एक तो बार बार पेशाब होना, पेशाब करते समय जलन होना, ये दोनों सबसे बड़े लक्षण हैं ये जानने के लिए कि आपको यूटीआई हुआ है।
एक सवाल अभी है कि ऐसे मौसम में गर्मी के से सीधे बारिश के मौसम में जब प्रवेश करते हैं तो अधिकतर महिलाएं अपने आप को जो देखभाल नहीं कर पाती हैं सही ढंग से, इसलिए वो और भी कई तरीके की समस्याओं से जूझते रहते हैं। उस वैसे में क्या सुझाव देंगे?
जैसे कि
जैसे यूरिन इन्फेक्शन के अलावा इचिंग प्राइवेट पार्ट में, वो
अच्छा, वजाइनल वजाइनल इचिंग जिसको और लिकोरिया के साथ एसोसिएटेड हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अगर किसी भी महिला को वजाइनल इचिंग हो रहा है, शी एक चीज़ जो कॉमन मिस्टेक सबको ही करता है, थोड़े बहुत डॉक्टर्स भी कर रहे हैं, कि जब भी वजाइनल इन्फेक्शन एक औरत का इला, का इलाज होता है तो वो लोग पार्टनर को दवाई देना भूल जाते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली मतलब कि जहाँ मिस्टेक होता है कि अगर कोई कुंवारी लड़की ये प्रॉब्लम को लेके आती है तो डॉक्टर आउट ऑफ हेजिटेशन नहीं पूछता है, वो लड़की तो डेफिनेटली नहीं बताएगी that she is in a relationship. So the doctor must take the patient into privacy, must take her into confidence, और उसे ये प्रश्न ज़रूर पूछना चाहिए अगर वो किसी रिलेशनशिप में है तो ये दवाई का डोज उस इंसान को भी खिलाना है। दूसरा प्रॉब्लम ये है, जो मेल पार्टनर है वो दवाई खाने के लिए अधिकांश तैयार नहीं होता है, वो बोलता है मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो समझाना इस तरह से चाहिए कि आपको प्रॉब्लम नहीं है और आपसे भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है वाइफ को, क्योंकि वो बोलना कि आपके कारण प्रॉब्लम हो रहा है, वो मेल ईगो बहुत हिट करता है। तो आप ज़िंदगी में कुछ संभाले ना संभाले, मेल का ईगो संभाल के ज़रूर रखिए। तो आपको ये बोलना है कि नहीं है तो सब प्रॉब्लम औरत में ही, she is the cause for every problem, परंतु वो प्रॉब्लम की की छींटें आपको भी पड़ रही हैं, तो उन छींटों को साफ करने के लिए आपको ये चार गोलियां खानी हैं।
अधिकतर यह भी देखा गया कि पति पत्नी आमतौर पर तो रहते ही हैं साथ में, वैसे जो जो बिना शादीशुदा हैं वो अगर साथ में रहते हैं, क्या उन्हें भी इस तरह का खतरा बना रहेगा?
डेफिनेटली शरीर को तो नहीं पता है कि आपकी शादी हुई है कि नहीं हुई है, तो वो तो रिएक्ट करेगा जैसे आम किसी का भी शरीर रिएक्ट करेगा।
तो वैसे में बचाव कैसे करें?
जिस तरह से एक शादीशुदा औरत बचाव करने का जो तरीके बताए हैं कि साथ रहने के बाद वॉश योरसेल्फ, अगर इन्फेक्शन उसके बावजूद हो तो हस्बैंड वाइफ पार्टनर, दोनों पार्टनर को दवाई ज़रूर लेना चाहिए। किसी एक सिर्फ वाइफ का अधिकांश क्या हो रहा है कि सिर्फ लेडी अपने आप को ट्रीट करती है, फिर वो पार्टनर के पास जाते हैं, फिर वो वहाँ से इन्फेक्शन लेके आती है, फिर वो दवाई लेती है, फिर जाती है, फिर इन्फेक्शन लेके आती है। So this cycle goes on and on and on. फिर एक वक्त ऐसा आता है कि उस वो औरत का शरीर उन दवाइयों से मतलब रिस्पॉन्ड करना बंद कर देता है, तो infection becomes in treat untreatable. So that is a very bad thing ना। तो इस चीज़ पे तो सबसे पहला ध्यान सब डॉक्टर को इस बात पे ध्यान देना चाहिए।
एक सवाल ये भी आया है कि कॉलेज की लड़कियाँ हों या चाहे स्कूल गर्ल्स हों, अधिकतर देखा गया है बारिश के मौसम में जब भी अगर वो स्कूल जाती हैं, कॉलेज जाती हैं, तो एक रेडनेस की समस्या बहुत ज़्यादा प्राइवेट पार्ट में आ जाती है, जो कि घर में लोग नहीं बता पाते। ये नहीं
हाँ, फंगल फंगल इन्फेक्शन थोड़ा रेनी सीजन में फंगल इन्फेक्शन फंग, फंगल इन्फेक्शन है, that's because of dampness and that's because of not changing your under clothes.
ये होता कैसे है?
Under garments को बार बार चेंज करते रहना चाहिए, specially in the rainy season. दिन में दो बार कम से कम आप चेंज कीजिए, डेली तो खैर करना ही करना है। That is one way. Use powder, you can use powder. Candid B cream भी आता है, हम कोई स्पेसिफिक कंपनी का नाम नहीं बोल रहे हैं, पर क्रीम्स भी आते हैं जो फंगल इन्फेक्शन के होते हैं, उसको इस्तेमाल करना चाहिए, तो आप डेफिनेटली बच के रहेंगे। It's not that. And self immunity बढ़ाना सबसे, किसी हर इंसान का शरीर अलग अलग है, उसी वातावरण में किसी को कोविड हुआ, किसी को नहीं कोविड हुआ, तो ये आपके बॉडी का रिस्पॉन्स भी बहुत बड़ी चीज़ होती है। अगर आपको लग रहा है कि आप बार बार इन्फेक्शन से आप ग्रस्त हो रहे हैं, तो आप अपने बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाइए। घर के खाने पीने, ये फास्ट फूड, मतलब कि हम तो खुद अपने घर में परेशान हैं, दूसरों को हम क्या सलाह दें कि बाहर के खाना कभी भी, बाहर का खाना हमेशा याद रखिए, वो लोग बिजनेस कर रहा है, they want to make maximum profit and at the cost of your health, because they don't care about your health. घर के खाने में they are not concerned about कि कितना पैसा लग रहा है खाने में, they are concerned about your health. उनका घर का खाना का प्रायोरिटी है हेल्थ। सबसे पहले तो अगर अगर आप धार्मिक है तो आप सबसे पहले यही समझेंगे ना कि जिस जिस इंटेंशन से वो खाना बन रहा है और क्या इंटेंशन पड़ रहा है घर के खाने में, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम तो बहुत घरों में जानते हैं कि कितने भी अमीर वो लोग हों, कितने भी नौकर चाकर हो, खाना हमेशा घर की औरत बनाती है, बिकॉज़ घर की औरत जो भाव से खाना बनाती है, जो पॉजिटिव, आपका तो पूरा शरीर चल रहा है, पूरा शरीर चल रहा है सिर्फ जो आप अपने मुँह से, यही पेट्रोल टैंक का मुँह ये है, होल है, है ना, ये गाड़ी पूरी उसी पेट्रोल पे चलती है। हम पेट्रोल भरते हैं तो हम देखते हैं नहीं नहीं इस पेट्रोल पंप में अच्छा पेट्रोल नहीं है, तो गाड़ी क्योंकि हम लोग पैसे से खरीदे हैं, उसका देखभाल जो होता है, उससे जो मोहब्बत होता है, उसका तो खैर कोई मतलब कोई तुलना ही नहीं है। और शरीर वो तो फिर आ सकता है, मतलब इट इज़, वो आता है धरती पे एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, उसकी कीमत नहीं समझ में आती है लोगों को। तो ये नेक्स्ट यंग जनरेशन को डेफिनेटली खाना, बाहर खाना किसको पसंद नहीं है, but you make a routine. हम वीकेंड्स में जाएंगे, फैमिली के साथ जाएंगे, फ्रेंड्स के साथ जाएंगे, हम वीकेंड्स में खाएंगे। और ये home service has made life even more worse.
आपको बाहर के खाने से कभी न्यूट्रिशन नहीं मिलने वाली है और ज़बान के लिए केवल खाना इज़ वेरी बैड.
एक सवाल रहेगा कि जब अगर महिलाओं में चाहे पुरुषों में भी यूरिन इन्फेक्शन हो जाए, यूटीआई का समस्या आ जाए या फिर रेडनेस की समस्या आ जाए, तो वैसे में क्या डॉक्टर को डॉक्टर से सीधा संपर्क करें या फिर कोई ऐसा नॉर्मल दवाइयों को ले सेवन करके भी उसे कम किया जा सकता है?
देखिए, I honestly feel कि कोई भी बीमारी को सही तरीके से जांचने के बाद ही दवाई खाना इज़ ऑलवेज सेंसिबल. सो हम तो ये कभी एडवाइस नहीं देंगे कि आप अप सेल्फ मेडिकेशन थोड़ा डेंजरस हो सकता है जब आप जिस चीज़ की आपको नॉलेज नहीं है। I am not saying कि डॉक्टर लोग बहुत नॉलेजेबल है, बट हम ये बोल रहे हैं कि उसी बीमारी को बार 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 सौ मरीज़ों को रोज़ हम लोग देखते हैं तो वो अनुभव से आदमी का डेफिनेटली एक्सपीरियंस ज़्यादा हो जाता है, तो वो ही becomes a doctor in that field. तो you must consult a doctor.
अब हम एक दूसरे टॉपिक पे आते हैं। मैडम, आजकल के आ, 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 ये इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में अधिकतर महिलाएं जो हैं वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं, उसकी मूल समस्या क्या है?
एक तो uh, शादी हैज़ बिकम अ वेरी, मतलब उस वो चीज़ ही अलग हो चुकी है। पहले शादी कुछ और महत्व से होती थी, अब शादी किसी और लक्ष्य से होती है। आ, पहले ज़माने में लड़की यंग बहुत कम उम्र में अपने ससुराल आती थी। ससुराल वाला उसको अपना परिवार मानता था कि अब ये मेरी है और उसका सुख दुख चैन सब चीज़ का जिम्मेवार जिम्मेवारी मेरी है। पर अब ऐसा नहीं है। अब माताओं को लगता है कि नहीं, मेरे ही यूट्रस से जो चीज़ भी, जो भी सामान निकला है वही सिर्फ मेरा है, दूसरे के यूट्रस से जो भी सामान निकला है वो पराया है और पराये को अपनाना नहीं है। एकदम फॉरेन बॉडी, जैसे अपना बॉडी रिएक्ट करता है ना, आप कुछ चीज़ अपने शरीर में डाल दीजिए, फॉरेन बॉडी जो रिएक्शन होता है, पस फेंकता है, खाता है, उसको ख़राब करने की कोशिश करता है। तो अधिकांश क्योंकि बहुओं का वो स्थिति होने लगा था ससुराल में कि उनको कभी वो एक्सेप्टेंस ही नहीं मिल रहा था परिवार में, और वो फॉरेन बॉडी के जैसे वहाँ पर पड़ी रहती थी, उसका एक ही काम था बच्चा पैदा करके वंश बढ़ाना। तो फिर माँ बाप अपनी बेटियों को पढ़ा लिखा कर अपने पाँव पे मजबूत बनाकर तब ससुराल भेजते थे, क्योंकि अगर वहाँ पे कोई उनको परेशान करे या उस तरह का बैड परेशानी, हमेशा ज़बान से बुरा बोलना और हाथ से मारना नहीं होता है। मेंटल टॉर्चर धरती का सबसे बड़ा टॉर्चर होता है, क्योंकि उसमें आपको किसी की सहानुभूति भी नहीं मिलती है, क्योंकि कोई देख ही नहीं रहा है, है ना। कोई किसी इंसान को भूत प्रेत से आ, कष्ट देना तो वो सबसे सबसे कष्टदायक चीज़ है, because कोई देख ही नहीं रहा है, कोई सबूत ही नहीं है, है ना। एंड आपको सहानुभूति ही नहीं मिल रही है। अगर किसी का पति गाली गलौज मार पीट कर रहा है तो उस औरत को तो सहानुभूति भी दस लोगों से मिलती है ना। तो तो इसलिए अपना सबको अपनी बेटियों का सुरक्षा के लिए कोई भी नहीं चाहेगा कि मेरी बेटी टॉर्चर हो। तो पढ़ा लिखा के, और पढ़ाई लिखाई में आपको टाइम लगता है, तीस साल के, तीस साल पैंतीस साल, अभी तो twenty thirty eight forty years में शादी हो रही है, तो नेचुरली उस समय फिर आपको अंडे कहाँ से बनेंगे। तो हम लोग का क्लिनिक उसी कारण फ्लरिश भी करता है।
एक सवाल है कि हमारा समाज का बिगड़ने का कारण क्या है?
हमारे समाज के बिगड़ने का सबसे बड़ा कारण ये है माताएं, because पहले ज़माने में जो बच्चा पैदा होता था घर में, देखिए समाज दुनिया को चलना है ना, दुर्गा सरस्वती तो सबको ही पढ़ा है और सबको ही उपवास भी करता है, बट एकदम मतलब जैसे कंप्यूटर में ये ये करना है, कुछ उसका मतलब नहीं पता है कि हम किसकी पूजा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उस किताब में क्या लिखा है। बस संस्कृत का श्लोक पंडित आया, पढ़ा, वो निकल गया। अगर उसमें पढ़िएगा तो उसमें लिखा हुआ है, in fact in the first chapter only, कि चिड़िया भी अपने बच्चे को चोंच में चावल लेकर खिलाती है और जितनी सेवा एक चिड़िया या कोई भी जानवर अपनी औलाद का करता है, जितना वो अगर उस और उसकी औलाद को कोई छू दे तो उसको बखोट देता है, तो शायद इंसान अपनी औलाद के लिए उतना नहीं करता है, है ना। इंसान अपने ही पैसे कमाने के चक्कर में अपनी औलाद को एकदम टाइम मिलता है दस मिनट का, पंद्रह मिनट का, खिलौने के जैसे खेल लेता है और काम खत्म हो जाता है। जिम्मेवारी नहीं उठाता है उसके पलने के लिए। उसके अमीर है, दस नौकर रखेगा, नौकर पे पलेगा। तो ऐसे बच्चे जब बड़े होंगे और वो समाज में आएंगे तो वो क्या बनेंगे, ठीक है। हम चिड़िया की बात कर रहे थे, जो किताब में लिखा हुआ है कि इतना मेहनत करके वो अपने बच्चे को पालती है, परंतु जब वो स्वतंत्र हो जाता है, वो अपना भोजन स्वयं खोज के खाने के लिए लायक बनता है। और चिड़िया की जो जो डोंट वंश हम नहीं बोलेंगे, but we need the birds to go on ना, तो वो उस चीज़ को मेंटेन करता है कि हम जिंदा अब रहेंगे, अब उसके बाद हम पैदा करेंगे, फिर पैदा करेंगे, ताकि हम लोग चिड़िया का जो प्रजाति है वो ख़त्म नहीं हो। उसके बाद वो वो पंछी अपनी अपनी बच्चे को खोजने नहीं जाती है, कहाँ है, हम बूढ़े हो गए हैं, अब हम चल नहीं पा रहे हैं। उसकी मृत्यु आती है और वो चला जाता है, क्योंकि वो अपन अपने मौत से पहले वो समाज को दो तीन चार दिए हैं चिड़िया। हम लोग एज इंसान, हम लोग अपने बच्चे को एक ही लक्ष्य से पैदा करते हैं और एक ही लक्ष्य से पालते हैं, बुढ़ापे में मेरा सेवा करो। हो सकता है किसी का बुढ़ापा आए नहीं, पचास साल की उम्र में हार्ट अटैक से मर जाए। हो सकता है बुढ़ापे में आप इतने स्वस्थ रहें और बैठे बैठे निकल पड़े, आपको बुढ़ापा कभी आए नहीं। बस जो चीज़ आप देखे ही नहीं है, पर वो डर ने अपने बच्चों के और बच्चे के शादीशुदा ज़िंदगी को अब नष्ट कर देता है इंसान। अपनी बेटियों को बेटी के घर में नहीं सेटल होने देता, बहू को इस घर में नहीं सेटल होने, मेरे बच्चे मेरे साथ होने, मेरा बेटा और मेरी बेटी मेरी होनी चाहिए और बाकी जो फॉरेन बॉडी आए हुए हैं घर से वो दूर रहे। ये ये इतना कियोस सोसाइटी में रहेगा, हम लोग सोसाइटी को क्या देंगे? कहाँ है प्यार, कहाँ है मोहब्बत, कहाँ है अंडरस्टैंडिंग, कहाँ है एक्सेप्टेंस? आप जब तक पराये को अपना नहीं, हाँ पराये भी सही होना चाहिए और अपना भी अगर गलत है उसको भी डांटने का का बुद्धि होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें ना, सब अगर माँ का संस्कार अच्छा हो और अपने बच्चों को अच्छा परवरिश देगा तभी आपका समाज अच्छा बनेगा।
मूल समस्या क्या है?
Getting pregnant and taking out babies from your uterus does not make you a mother, क्योंकि आज के ज़माने में अंडे बिक रहे हैं, सरोगेसी है, पाँच लाख रुपया दीजिए, दो लाख रुपया दीजिए, पेट में लोग बच्चा रखने के लिए तैयार हैं। तो पेट में नौ महीना हम पाले, माँ को लगता है बाप रे हम बच्चे पे कितना बड़ा एहसान किया, बच्चा तो बोला भी नहीं आप प्रेग्नेंट हो, वो आपका शौक था।
आपका कर्तव्य है इस समाज को एक अच्छा संस्कारी इंसान देना। That is your फ़र्ज़। पैसा कमाना और परिवार को केवल देखना, माँ बापा को केवल देखना, को भी देखना। एक एक अगर रिस्पॉन्सिबल बच्चा को आप जन्म दी हैं और वैसा परवरिश आप दी हैं, वो आपको क्यों छोड़ेगा? आपके सुख दुख में, बुढ़ापे में क्यों नहीं काम आएगा? पर उसको समाज को का भी काम उसको आना है, उसको बाकी लोगों को भी लेके चलना है। प्रश्न है क्योंकि किसी का मानसिकता बदलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। स्पेशली अगर वो लोग ट्वेंटी थर्टी ईयर्स के बाद किसी का वो बदलना, हम बहुत कोशिश करते थे लोगों को बदलने का, ज़िंदगी होती है झंड। तो we should start from what is the ideal way is बचपन। uh, हम ये बार बार बोलते हैं कि लोग बोलते हैं अरे ये बच्चा है अभी नहीं समझेगा, अरे ये बच्चा अभी नहीं समझेगा, और जब वो बड़ा हो जाता है तो वही इंसान बोलता है बाप रे तुम बचपन में कुछ नहीं सीखे, बचपन में आप कुछ सीखने नहीं देते हो क्योंकि वो बच्चा है, और बड़ा होके आप वही बोलते हो बचपन में कुछ नहीं सीखे। सो, इतना कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेटमेंट हर इंसान बोलता है, वो रियलाइज ही नहीं कर रहा वो क्या बोल रहा है। बच को there is nothing like too young, there is something like too old. मेरे मेरी डिक्शनरी में यू आर टू ओल्ड, अब आप नहीं बदल सकते, अब आप ऐसे ही हैं, अब मुझे आपको आपको एक्सेप्ट करना है, आपको बदलना या कोई सिचुएशन को बदलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। इसीलिए हम लोगों को बड़ों के साथ केवल एडजस्ट करना है, हम लोगों को कॉन्सेंट्रेट करना है अपने बच्चों पे।
सबसे पहले हम युवाओं को सुधार सकते हैं, तभी हमारा समाज क्या लग रहा है कि सुधर रहा है।
यु, युवा भी बहुत लेट हो गया। हम तो स्टार्ट करते हैं अपने क्लिनिक में गर्भ संस्कार। मैं बच्चे को गर्भ के अंदर ही हम बोलते हैं, अपनी माँ को रिक्वेस्ट करते हैं, हम पूरी समाज नहीं बदल सकते हैं, हम मुट्ठी भर लोगों को तो बदल सकते हैं ना। तो जितने भी मेरे पास लोग आते हैं, हम उनको हर पेशेंट को हम गर्भ संस्कार के लिए बोलते हैं कि आप अपना बच्चा नहीं पैदा कर रही हैं, आप समाज के लिए एक व्यक्ति, क्योंकि आप इसको तो छोड़ के जाएंगी और वो समाज में रहेगा। यू आर नॉट, आप अमर नहीं है, आपका काम प्रकृति को आगे बढ़ाना है, आपका काम अपने बुढ़ापे का बैंक बैलेंस बनाना और बुढ़ापे के लिए बिस्तर खोजना नहीं है। बुढ़ापे में क्या होगा, आपके भी कर्म अच्छे होंगे, आपके पूरा बुढ़ापा अच्छा होगा, और बहुत लोगों के बुरे कर्म के बावजूद भी अच्छा होता है, बहुत लोगों के अच्छे कर्मों के कारण भी बुरा होता है, वो सब भगवती के हाथ में है। आप अपना कर्तव्य करिए ना, एज अ मदर आपका कर्तव्य क्या है? अपने बच्चों को अच्छे संस्कार बनाना, हेल्पिंग बनाना, सामाजिक बनाना, क्योंकि समाज के लिए भगवान ने आपको यूट्रस दिया है, आपके बुढ़ापे के लिए नहीं दिया है। So this people don't understand and they have to someday or the other.
आपने सुना कि क्या कुछ कहना था सुप्रसिद्ध डॉक्टर गायनोकोलॉजिस्ट सारिका राय का, जिन्होंने कई बीमारियों पर जो है हम इनसे बातचीत किए हैं और हमारा समाज आजकल क्यों बिगड़ रहा है और माँ का क्या दायित्व होना चाहिए, इन तमाम टॉपिक पर बात किए हैं। लाखों लोग इनकी बातों से जरूर लाभ आप लोगों को मिलेगा। अपना ओपिनियन जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। सहयोगी गौतम के साथ News4Nation Patna.